आप देख रहे हैं रास्ट के नाम समर्पित OTT इंडिया और आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी गुपता कलर्स टीवी के पॉपुलर और कॉंट्रोवर्शियल शो बिग बॉस को लेकर फैंस के बीच एक अलग ही क्रेज नजर आता है हर साल फैंस इस शो का बेस सबरी से इंतजार करते हैं हाल ही में बिग बॉस OTT खत्म हुआ है और इसके बाद अब बिग बॉस 15 शुरू होने वाला है ऐसे में फैंस इसे लेकर काफी एक्साइटिड है अगर आप भी शो का इंतजार कर रहे हैं और इसके प्रीमियर डेट से लेकर कंटेस्टेंट की लिस्ट तक हर एक चीज जानना चाते हैं तो ये रिपोर्ट देखिए आपको बता दें कि बिग बॉस का 15 सीजन 2 अक्टूबर से कलस टीवी पर प्रेमियर होने जा रहा है इस बाद शो की थीम जंगल रखी गई है जिसे लेकर हाल ही में मेकर्स ने खुला सकिया था कहा ये भी जा रहा है कि ये सीजन सबसे लंबा चलने वाला सीजन होगा जंगल में रहना होगा इस थीम से इस बात के भी कयास लगाए जा रही है कि कंटेस्टेंट को हर सुख सुविदा पाने के लिए स्ट्रगल करना पड़ेगा बिग बॉस पंद्रा का हाल ही में मेकर्स ने एक प्रोमो रिलीस किया था जिसमें सल्मान खान शो में क्रेजिनेस और पहले से बड़ा सीजन होने का वादा करते हुए नजर आए अब सवाल है कि इस बाद शो में मेकर्स कौन सा ट्विस्ट लेकर आने वाले हैं कलस टीवी ने हाल ही में शो को लेकर एक ट्वीट किया है जिसके मताबिक बिग बॉस 14 की विनर रुबिना दिलैक शुयता तिवारी और गोहर खान बिग बॉस के घर में अपने-अपने कबीले के साथ एंट्री करती हुई नजर आएं की इससे पहले सीजन में गोहर और हिना खान निशिदार शुकला के साथ बता और सीनियर एंट्री की थी ऐसे में अब ये देखना दिलचस्प होगा कि शो में ये तीनों एक्ट्रिस क्या धमाल मचाती हुई नजर आती है इसके अलावा शो वीक देज में रात को साड़े दस बजे ओन एर होगा वही वीकेंड पर साड़े नौ बजे वही अब आखेर में बात कर लेते हैं शो के कंटेस्टिन की लिस्ट की अलकि इस बार कंटेस्टिन की लिस्ट को काफी प्राइवेट रखा गया है लेकिन कई कंटेस्टिन के नाम कंफर्म बाने जा रही है जिसमें बिग बॉस OTT की विनर दिव्यागरवाल समेश शो के फाइनल में पहुंचे कंटेस्टिन की एंट्री भी बिग बॉस 15 में तैमानी जा रही है इसके अलावा अर्जुन बिजलानी, शिवांकी जोशी, निधी भानुशाली, करन कुंद्रा, बर्खा बेस्ट और अमिर टंडन जैसे पॉपलर स्टार्स के नाम को लेकर रूमर्स है हाला कि अभी नाम को लेकर कोई ओफीशल कंफर्मेशन नहीं मिला है विलाल के लिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहेए OTT इंडिया के साथ रग रग में हिंदुस्तान